Hi guys, welcome to Oliveboard. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी बेहतरीन होंगे। और मैं सौरभ आप सभी लोगों का क्वांट एंड साइंस फैकल्टी और सभी लोगों का आज की इस वीडियो में स्वागत करता हूं। और आज अपन बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन यहां पे करने जा रहे हैं। आखिरी के 20 दिन लगभग आपके बचे हुए हैं। लेवल 2 3 5 का सीबीटी 2 का जो एग्जाम होने वाला है, तो मैंने सोचा एक आपके लिए स्ट्रेटेजी वीडियो बनानी चाहिए। वो बच्चे जो थोड़ा परेशान रहते हैं कि भैया आखिरी के 20 दिनों में क्या करना है, तो कुछ मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि किन बातों का आपको ख्याल रखना है और क्या चीज़ें करनी है, क्या चीज़ें नहीं करनी है। और अगर आपने ये सारी चीज़ें कर लिया है तो समझ लीजिए कि एग्ज़ाम आपका क्लियर है, कोई आपको नहीं रोक सकता है आपकी मनचाही मंजिल तक पहुँचने में, आपकी मनचाही पोस्ट तक पहुँचने में। तो चलिए डिस्कशन में रखते हैं, क्या है आपकी लास्ट 20 डेज स्ट्रेटजी, क्या होनी चाहिए, किन बातों को आपको ख्याल रखना है। तो पहली चीज़ जो है, डोंट स्टडी एनीथिंग न्यू। ये मैं हर बार कहता हूँ, आप भी कहोगे सर आप बार बार कहते हो, लेकिन मेरी बात सुन लेना, don't study anything new except current affairs and GK, ठीक है। अब 20 दिन बचे हुए हैं ना, मैं न्यू का ये मतलब नहीं है कि तुम करंट अफेयर्स या जीके पढ़ना छोड़ दो, या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन आती है जो कि अगर तुम पढ़ भी लिए तो शायद एग्जाम में ऑप्शन देख करके कर दो, ऐसे वाली चीज़ों को मैं नहीं कहना चाह रहा कि डोंट स्टडी एनीथिंग न्यू, उनको आप ज़रूर पढ़ो। यहाँ पे एनीथिंग न्यू का जो मतलब है वो है कि कोई मैथ्स या रीजनिंग के बड़े-बड़े कंसेप्ट, ठीक है, किसी भी तरह का बड़े-बड़े कंसेप्ट नहीं पढ़ना है। जो चीज़ें आपने नहीं पढ़ी हैं, जिनमें आपको लगता है कि अगर मैं ये चीज़ पढ़ा तो मुझे उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और फिर बहुत प्रैक्टिस करने के बाद उस चीज़ में मैं मास्टर हो पाऊंगा, तो उन चीज़ों को नहीं पढ़ना है, ठीक है। मेरा ये कहने का मतलब है कि डोंट स्टडी एनीथिंग न्यू। जिस चीज़ में अब ऐसा लगा, मान लीजिए आपने कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ रखा है, लेकिन आपको कोई आकर के ऐसा बोलता है कि भाई मेरे से तो ये वाला मेथड आता है, आ, मेरे से रेशियो मेथड आता है, मैं बहुत जल्दी जल्दी इस मेथड से सारे सवाल कर लेता हूँ। अब फिर पता चला आपने वो चीज़ पढ़ ली और आप उस चीज़ की प्रैक्टिस करे नहीं हो, आप उस चीज़ की प्रैक्टिस करे नहीं हो, आप वो बस मेथड जान गए हो कि ये मेथड क्या है, ठीक है। तो आपके दोस्त ने बोला, आप मेथड जान गए, आपने प्रैक्टिस करी नहीं है, फिर पेपर में अगर सवाल आया तो आप ट्राई करोगे वही मेथड अप्लाई करने का, और प्रैक्टिस नहीं किए हो तो हो सकता है वहां से आपसे वो सवाल हो ना पाए, तो उस कंडीशन में फिर आप पैनिक कर जाओगे कि यार मैंने पढ़ा था, सवाल बना नहीं, है ना। तो बड़े-बड़े कंसेप्ट नहीं पढ़ने अब, क्योंकि उनमें प्रैक्टिस चाहिए, लंबी प्रैक्टिस चाहिए। जब हर प्रकार के सवाल उसके प्रैक्टिस कर लो तब जा करके भरोसा होता है कि हाँ अगर ये आया तो मैं दोबारा इसको एग्जाम में कर लूंगा। ये मेरा कहने का मतलब है don't study anything new. Current affair GK पढ़ते रहिए। अच्छा, एक और चीज़ है, do revision whatever you have prepared, ठीक है। जो भी चीज़ें आपने पढ़ ली है ना अभी तक, जैसे रीजनिंग में जो पढ़ लिया, जीएस में, साइंस में, मैथ्स में जो चीज़ें पढ़ लिया ना, उनको रेगुलर बेसिस पे अब रिवीजन करिए। कम से कम लास्ट के 16-17 दिनों तक, लास्ट के 16-17 दिनों तक आपको सारी चीज़ें रिवीजन करते रहना है, जितना भी चीज़ें आपने पढ़ा है, जो भी नेट्स, नोट्स आपने बनाई हैं।
एग्जाम के 3 से 4 दिन पहले तक एक मॉक आपको रेगुलर बेसिस पे देते रहना है। मॉक सभी देना मत बंद कर देना। Take one mock per day till 3 और 4 days before the examination, ठीक है। एग्जाम के 3 से 4 दिन पहले तक एक मॉक रेगुलर बेसिस पे देना है। और कब देना है? जब आपका एग्जाम का टाइम हुआ करता है। किसी दिन आप सुबह वाली शिफ्ट में अपना एग्जाम दे दो, किसी दिन इवनिंग वाली शिफ्ट में अपना एग्जाम दे दो, दोनों शिफ्ट में एग्जाम देने का अपनी हैबिट डालो कि अगर आपका सुबह की शिफ्ट में पेपर है तो भी आप 11 से 12 बजे वाले समय में, 10 से 11 वाले वाले समय में आपका दिमाग सही चल रहा है। शाम के 4 बजे वाले जो टाइम होता है, गर्मी के समय 4 बजे हमें नींद भी आया करती है, उस वक्त मॉक दे के देखिए, उस वक्त भी मॉक दीजिए ताकि आपका दिमाग को हैबिट हो जाए कि आप दोपहर के समय में भी पेपर दे सकते हैं और सुबह भी पेपर दे सकते हैं, ठीक है। करंट अफेयर्स रिवीजन करिए रिपीटेडली। रिपीटेडली मतलब बार-बार करना है। आ, कम से कम आपका एक साल का तो मिनिमम, और अगर हो सके तो 1.5 साल तक का करंट अफेयर्स, यानी पूरा दो हज़ार बाईस, अ, दो हज़ार इक्कीस और 2022 जितना भी हो गया है 4 महीने आपका, है ना, कम से कम नहीं तो अप्रैल तक, कुछ भी नहीं तो 2022 के 4 महीने, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल तक, और आपको 2021 का पूरा कंप्लीट 2021 का करंट अफेयर्स आपको पढ़ना है। और एक बार नहीं पढ़ना है, बार बार पढ़ना है। करंट अफेयर्स ऐसी चीज़ है जो भूलती बहुत है, है ना, तो इनको रेगुलर रिवीजन देना है। मैं तो कहता हूँ दिन के 2 से 3 घंटे, 2 घंटे तो कम से कम आपको करंट अफेयर्स रिवीजन करना है हर दिन, हर दिन 2 घंटे करंट अफेयर्स रिवीजन करना है। एक और चीज़ है, डोंट एग्जॉस्ट योरसेल्फ. क्या हो जाता है ना, लास्ट के टाइम में, लास्ट के 15 से 20 दिनों में लड़के क्या करते हैं ना, 16-16 घंटे पढ़ने लग जाते हैं, 18-18 घंटे पढ़ने लग जाते हैं। मतलब जब से सो के उठते हैं और सोने तक वो पढ़ते ही रहते हैं, 6-6 घंटे सोए, फिर तुरंत से उठे, मुंह धो करके पढ़ने लगे। इस तरह से पता है आपकी बॉडी कमज़ोर होती है, आप थकते हो, आपका दिमाग जो है ना वो एग्जाम से पहले ही काफ़ी थक जाता है, ठीक है। एग्जाम से पहले ही आपका दिमाग आपको नहीं थकाना है, ठीक है, उसको एग्जाम के लिए ताज़ा-ताज़ा बना के रखना है। तो अगर आपकी आदत है कि आप दिन का 7-8 घंटे 10 घंटे पढ़ते हो ना, आप उतना ही पढ़ो। मेरी बात मानो, आपने अगर साल भर पूरी पढ़ाई करी है तो भाई आपको कोई नहीं रोक सकता आपका एग्जाम क्लियर करने से। तो अगर आप दिन का 8 घंटे और 10 घंटे ही लगातार पढ़ रहे हो ना, उतना ही अभी ही भी पढ़ना है, उतना भी अभी भी पढ़ना है, और इतना बहुत है। 8 से 10 घंटे की स्टडी बहुत होती है। ये जो मैं पॉइंट बताने जा रहा हूँ ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट है, revise your previous mocks one by one. ये मैं हर बार कहता हूँ, मैं ये इसलिए कहता हूँ, मान लीजिए आपने 20 मॉक्स लगा रखे हैं, आज की डेट में आपने 20 मॉक्स लगा रखे हैं, 30 मॉक्स लगा रखे हैं, इन 30 मॉक्स में सबसे ज़्यादा आपके वो वाले हैं जो कि आपने क्वेश्चन छोड़े होंगे, स्किप किए हुए होंगे सवाल, वो सवाल भी होंगे जो आपके गलत हुए होंगे और कुछ ऐसे सवाल हुए होंगे जो आपके सही तो हुए होंगे लेकिन इन करेक्ट वाले सवाल में आपने टाइम बहुत लगा दिया होगा, ठीक है। इनमें आपको टाइम ज़्यादा आपका लगा होगा, ठीक है। तो इन तीन प्रकार के आपको सवाल करने हैं। आप वहाँ पे फिल्टर डालिए, जो पुराने मॉक लगा रखे हैं उनके एनालिसिस में जाकर के फिल्टर लगाइए कि स्किप्ड क्वेश्चन कौन-कौन से हैं, रॉन्ग क्वेश्चन कौन-कौन से हैं, और एक बार जो आपने करेक्ट किए थे सवाल उन सवालों को एक बार देख डालिए और उन सवालों को देख करके ये देखिए कि भैया मैंने किस वाले सवाल में ज़्यादा समय लगाया था और ज़्यादा समय लगाया था तो कहाँ पे फंसा था, है ना, कौन सा कंसेप्ट ऐसा लग गया था जो मैंने नहीं कर पाया था वहाँ पे, किस कंसेप्ट में फंसा था, क्या ये सवाल में मैं कैलकुलेशन में फंसा था, सारी चीज़ों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो प्रीवियस जो आपने मॉक लगा लिए, चाहे प्रीवियस ईयर पेपर को मॉक के रूप में लगाया हो या आपने अलग से मॉक्स लगाए हों, सभी चीज़ों का आपको ध्यान यहाँ पे रखना है कि आपको ये तीन चीज़ें आपको रिवाइज करनी है पुराने सारे मॉक्स की। अगर कोई बच्चा ये कर लिया ना, समझ लो आधे से ज़्यादा उसका काम वहीं पे ख़त्म हो जाता है, क्योंकि अगर आपने 20 से 30 मॉक्स लगाए हैं और उन 20 से 30 मॉक्स की अपर अगर आपने गलतियां देख ली और उन गलतियों से सीख लिए आप, तो पेपर में ये गलतियां नहीं होंगी। और अगर आप पेपर में ये गलतियां बचा ले गए मेरे भाई, तो भरोसा मानिए आपके 10 से 12 नंबर वहीं पे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो ये बात मेरी ज़रूर मान लेना, मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, मॉक एनालिसिस से अच्छी चीज़ कोई नहीं होती है प्रिपरेशन में। Revise maths concept of all the chapters on a regular basis. Maths में जितना भी आपने पढ़ा है, geometry, mensuration, trigonometry, compound interest, percentage, profit loss, जितना भी, जितने भी आपने तरीके पढ़े हैं, अलग-अलग तरीके के सवाल, उन तरीकों को लगाना कैसे है, किस सवाल में कौन सा तरीका लगना है, वो सारी चीज़ों को आप रिवाइज करिए। पेन पेपर से मत लगाइए, अगर आपको लगता है कि समय नहीं है इतना तो आप पेन पेपर से मत लगाइए। नोट्स मैं हमेशा कहता रहा हूँ कि बनाइए, तो नोट्स बस ऐसे पढ़ते रहिए, लेट करके बैठ करके नोट्स पलटाते रहिए कि हाँ इस वाले सवाल में ऐसे करना है, प्राइस एंड कंजम्पशन वाले सवाल में ऐसे करना है, पार्टनरशिप वाला सवाल ऐसा करना है, ट्रायंगल का ऐसे सवाल करने हैं, ठीक है। तो उन सारी चीज़ों को रेगुलर बेसिस पे रिवाइज करते रहिए। और रीजनिंग का टॉपिक वाइज क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं, रीजनिंग के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं प्रीवियस ईयर पैटर्न देख करके, ठीक है। चलिए एक एक करके सारे आप डिस्कस कर लेते हैं अपन की बाकी सब में स्ट्रेटजी आपकी कैसी होनी चाहिए। डिटेल स्ट्रेटजी मैथ में मैं आपको बस पॉइंट्स बताता चलूंगा क्या करने हैं आपको। आपको अपने प्रीवियस मॉक्स रिवाइज करने हैं, प्रीवियस मॉक्स क्वेश्चंस आपको वहां पे रिवाइज करने हैं अपने, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है, मस्ट है ये, मस्ट लिख रहा हूं। इसके बाद सीबीटी टू जो आपका लेवल 4 और लेवल फोर और लेवल सिक्स का जो अभी अभी आंसर की आई है, उस आंसर की से सारे मैथ्स के सवाल आपको लगाने हैं। सॉल्व ऑल मैथ्स क्वेश्चन, ठीक है, सारे आपको वहाँ पे मैथ्स के सवाल वहाँ पे आपको लगाने हैं, ठीक है। सीबीटी टू लेवल फोर और लेवल सिक्स में आए हुए सारे मैथ्स के सवाल। इसके अलावा आपको SSC CGL, SSC CGL 2021 का जो प्री है ना, प्री में आए हुए मैथ्स के क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं, मैथ क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं, क्योंकि पेपर थोड़ा सा कैलकुलेटिव आ रहा है, तो ये भी आपको करना है। इतनी मैं चीज़ें बता रहा हूँ। फिर इसके बाद एक और लास्ट चीज़ करनी है, फार्मूला रिवाइज करना है, फार्मूला रिवीजन आपको करना है, फार्मूला रिवीजन करना है और आपको टेबल याद करनी है, ठीक है, टेबल रिवाइज करनी है, टेबल रिवाइज करनी है, ठीक है, टेबल रिवाइज करनी है, यानी कि 20-25 जहां तक की है ना, जहां तक का भी पहाड़ा याद हो उनको आपको रिवाइज करना है, कम से कम एक से 20 तक, ये तो कम से कम है, और अगर आप 30 तक का याद करके रखे हैं तो इससे बेहतरीन कुछ नहीं हो सकता। क्यूब रूट रिवाइज करो, ठीक है, कम से कम 30 तक के क्यूब रूट याद होने चाहिए आपको। स्क्वायर रूट कम से कम आप 50 तक के याद कर लो, ठीक है। तो ये चार चीज़ों का ध्यान रखना, ये मैथ्स की स्ट्रेटजी है, लास्ट टाइम में आपको यही करना है। जीके जीएस में सिंपल सी बात है, करंट अफेयर्स आपको पिछले डेढ़ साल के रिवाइज करने हैं, क्योंकि आपको पता है लेवल फोर और लेवल सिक्स में डेढ़ साल तक के करंट अफेयर्स पूछे गए हैं। बाकी जहां से भी, जिस भी बुक से आपने पढ़ा हो, जिस भी नोट्स से आपने हिस्ट्री पॉलिटी वगैरह चीज़ें पढ़ी हो, जिस भी नोट से आपने हिस्ट्री पॉलिटी ये सारी चीज़ें आप पढ़े हो, तो इनको हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी हो गया, ठीक है, और आपका बाकी सारे भी जितने चैप्टर्स हैं साइंस वगैरह हैं, तो इनको आप रिवीजन करिए, ठीक है। आपने उम्मीद करता हूं कि आप वहां पे हाईलाइटर वगैरह से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मार्क किए होंगे, उनको रेगुलर बेसिस पे आपको रिवीजन करते हुए चलना है। करंट अफेयर्स डेढ़ साल की, ये तो बार बार पढ़ो, मैं इसमें लिख दे रहा हूँ बार बार पढ़ना है, जिससे कि आप एक्स्ट्रा और एक्स्ट्रा और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप गेन करते चले जाओ, ठीक है। चलिए, साइंस का आपको अगर पढ़ना है तो साइंस का आपको पता है, साइंस बाई सौरभ सर। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, साइंस बाई सौरभ सर, अच्छा अच्छा आइडिया दे रहा हूँ। साइंस बाई सौरभ सर, ये टेलीग्राम ग्रुप है मेरा, ठीक है। इस टेलीग्राम ग्रुप में आपको ढेर साइंस की कम से कम सौ से ज़्यादा आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएंगी, किसकी, साइंस एमसीक्यूज़ की। तो इसमें आप साइंस एमसीक्यूज़ की पीडीएफ को डाउनलोड करिए और उनको लेट करके बस ऐसे स्क्रॉल करते चलिए। मेरा हैंड रिटन नोट्स उसमें अवेलेबल है कि आंसर क्या होगा, उस आंसर के साथ चार एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपको लिखी हुई पीडीएफ में मिल जाएंगी। तो आप उन पीडीएफ्स को जरूर रिवाइज करिए साइंस के लिए। और पॉलिटी थोड़ा सा ज़्यादा पढ़िए, पॉलिटी में यहाँ रखिए आर्टिकल्स आपको थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ने हैं, क्योंकि आर्टिकल्स जो है ये आपका लेवल 4 और लेवल 6 में ढेर सारे सवाल आर्टिकल्स से आए हुए थे, तो आर्टिकल्स आपका पॉलिटी से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर मैं बात करूं आपका हिस्ट्री की, तो हिस्ट्री में, हिस्ट्री में थोड़ा सा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पे ध्यान देना है, ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री पे आपको ध्यान देना है और बाकी उसी तरह चीज़ें पढ़ती रहनी है। ज्योग्राफी में बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। आपको फिजिकल ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी जो है भौतिकी है ना, जो आपका भौतिक, भौतिक भूगोल है, फिजिकल ज्योग्राफी, उसमें ज़्यादा पढ़ना है। नदी, पहाड़, कौन सा पहाड़ कहाँ पे है, सबसे बड़ी चोटी है ना, नदियाँ है ना, और डैम्स वगैरह के बारे में, और पड़ोसी देशों के बारे में, कौन सा राज्य किन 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 राज्यों, राज्यों को छूता है, सीमाएं किससे किससे बांटता है, पूरी फिजिकल ज्योग्राफी पढ़नी है, क्योंकि फिजिकल ज्योग्राफी से सबसे ज़्यादा सवाल आ रहे हैं, ठीक है। आपका मंदिर उंदिर ये सब भी फिजिकल ज्योग्राफी में आता है, स्टैटिक जीके का पार्ट है, लेकिन है तो ज्योग्राफिकल एरिया ही ना, है ना, कि उसकी ज्योग्राफी कहाँ पे है, कहाँ पे है भारत देश में, तो फिजिकल ज्योग्राफी पे पूरा फोकस अपने को रखना है। रीजनिंग स्ट्रेटजी मैं आपको बताता हूँ, सबसे अच्छी चीज़ लेवल 4 लेवल 6 का आंसर की देखो और आंसर की से सारे सवाल लगाओ। आंसर की आप चेक करो सारा जितना भी लेवल 4 और लेवल 6 में आए हैं, और सारे सवाल ऑल क्वेश्चंस वहां कर के आपको क्या करने हैं, सॉल्व करने हैं। सारे क्वेश्चंस जितने भी आए हैं ना, उन सारे सवालों को आपको सॉल्व करना है। फिर इसके बाद अपने मॉक्स लगाने हैं, मॉक्स एनालिसिस चेक करना है कि रीजनिंग के कौन से सवाल बने हैं, कौन से नहीं बने हैं। थोड़ा सा एक्स्ट्रा में अगर आपको कुछ करना है तो मैं बोल रहा हूँ बैंकिंग के, मैं आपको बोल रहा हूँ बैंकिंग के सीरीज पैटर्न के 30-40 सवाल कर लो। सीरीज पैटर्न वाले जो बैंकिंग के हैं कम से कम 30-40 सवाल की प्रैक्टिस कर डालो, है ना, प्रैक्टिस कर लो 30-40 सवाल की, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज़ है तो लेवल 4 और लेवल 6 का रीजनिंग के सारे सवाल आपको करने ही करने हैं, ठीक है, क्लियर है। और इसके अलावा SSC CGL tier two, tier sorry tier two में तो होता ही नहीं है, टीयर 1 जो 2021 का हुआ है SSC CGL का, उसके रीजनिंग का आप सेक्शनल टेस्ट, रीजनिंग के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लो, क्योंकि लेवल अच्छा आया था SSC CGL टीयर 1 में, रीजनिंग का लेवल थोड़ा सा हाई था, और अगर आप थोड़ा सा हाई लेवल की प्रैक्टिस करके जाते हो ना तो रीजनिंग में आपके मार्क्स ऑलरेडी बढ़ जाएंगे, क्योंकि अगर आप देखो तो रीजनिंग के सवाल भी पेपर में अच्छे आ रहे थे, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखना है, यही लास्ट 20 डेज में आपको करना है। कुछ भी नया स्टडी नहीं करने का या यही मतलब था कि आपको यही जो मैंने बातें बोली हैं इन 15 मिनट में, इन्हीं पे सबसे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। अब जितना पढ़ लिया पढ़ लिया, बहुत पढ़ा है आपने, अपने ऊपर भरोसा रख के जाओ। मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैंने 3 से 4 एग्जाम क्लियर किए हैं, मैंने इन्हीं सारी चीज़ों को वहाँ पे एक्सपीरियंस किया है कि अगर आप लास्ट के दिनों में इन सारी बातों का ख्याल रखते हो तो आराम से आप एग्जाम अपना क्लियर कर ले जाओगे, ठीक है।
चलिए तो यहीं पे ख़त्म करते हैं सेशन को और उम्मीद करता हूँ आप सभी को मज़ा आया होगा। Oliveboard जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं बैंकिंग एग्जाम्स के लिए फेमस है, तो Oliveboard के दो बहुत ही बेहतरीन बैच आप सभी के सामने यहाँ पे हैं। एक है S B I P O twenty twenty का प्री और मेंस और एक है I B P S R R B P O का प्री और मेंस। ये दोनों फिट बैच के नाम से आपको मिल जाएंगे। फिट का मतलब है फैकल्टी, इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स और टॉपर्स आपकी मदद करेंगे इस पूरे प्रिपरेशन में। जो आपकी क्लासेस हैं वो एस बी आई पी ओ के मेंस तक की चलेंगी लाइव क्लासेस। बैच आपका बाइलिंगुअल और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाला है। ये दोनों बैचेस के लिए मैं आपको बता रहा हूँ combined live classes, practice session, strategy session, preparation tips, pre और मेंस के मॉक टेस्ट, सेक्शनल टेस्ट, सारी चीज़ें इस बैच में इंक्लूडेड है। और अगर आप कोड यूज़ करते हो सौरभ तो यहाँ पे आपको फाइव परसेंट का और एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा, तो आप इस बैच को ज़रूर ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप ऐसे स्टूडेंट्स हो जो कि सारे बैंकिंग और इंश्योरेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं like I B P S, S B I, L I C, E S I C, तो आपके लिए ऑल इन वन प्लान है Oliveboard का, जो कि बैंकिंग सुपर एलिट के नाम से आता है। ये एक ऐसा प्लान है जहाँ पे सारे बैंकिंग और इंश्योरेंस के कोर्स मिल जाते हैं, इनका कोर्स का एक्सेस, सारे मॉक्स मिल जाते हैं, pre main sectional mock test, सारी चीज़ें। और जितने भी नए कोर्स, जितनी भी टाइम की आपकी वैलिडिटी रहेगी उस वैलिडिटी में लॉन्च होने वाले सारे नए कोर्स का एक्सेस भी आपको मिल जाएगा। कोड सौरभ यूज़ करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं और Oliveboard के साथ अपनी जर्नी शुरू कर सकते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, ख्याल रखिएगा, take care, bye bye. Comment box में जरूर बताइएगा स्ट्रेटेजी सेशन कैसा लगा और आपका एग्जाम कब है। लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए Oliveboard एसएससी चैनल को ऐसी ही और वीडियोस के लिए। मिलेंगे अगली क्लास में, ख्याल रखिएगा, take care, bye bye and have a nice day.